क्लार्क हल ने ड्राइव डिडक्शन थियरी, पुनर्बलन का सिद्धांत जिसको सबलीकरण का सिद्धांत, सीखने के प्रबलन का सिद्धांत, पुनर्बलन का सिद्धांत 1915 में दिया और इसके अनेकों नाम हैं। और इन्होंने ये दिया था अपने प्रिंसिपल्स ऑफ बिहेवियर नामक बुक के अंदर, जिसके अंदर इन्होंने प्राथमिक और द्वितीयक सिद्धांतों के बारे में जो प्रबलन के थे बात की। और स्किनर ने क्लार्क हल के सिद्धांत को लर्निंग का सबसे बेस्ट सिद्धांत बताया और क्या प्रयोग इन्होंने जानवर पर किया था या नहीं, और इस सिद्धांत से रिलेटेड क्वेश्चंस की भरमार आपके टेट एग्जाम्स में रहती है। तो आज का जो हमारा सेशन होगा वो इसी के रिगार्डिंग होगा, जिसमें मैं आप लोगों को क्लार्क हल की REINFORCEMENT THEORY कराऊंगा। तो दोस्त, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का बटन होगा, सब्सक्राइब करो। और हमारी बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन है जिसको दस हज़ार स्टूडेंट से ज़्यादा जो है इंस्टॉल कर चुके हैं, आप भी जल्दी से कर लीजिए, जिसके अंदर मॉक टेस्ट, नोट्स और पीडीएफ दोनों लैंग्वेज में है, जहां से नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन आपके CTET के एग्जाम के अंदर आएंगे। आज सब्सक्रिप्शन लिया है अजय गौतम ने और कल लिया था महेश ने, आप भी लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपने आज के पुनर्बलन के सिद्धांत को। देखिए, पुनर्बलन का सिद्धांत, प्रबलन का सिद्धांत, REINFORCEMENT THEORY। ये REINFORCEMENT THEORY किसने दी थी? यह सिद्धांत क्लार्क हल का है और ये उन्नीस सौ पंद्रह ने उन्नीस सौ पंद्रह में उन्होंने अपनी बुक प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर में दिया था। अब इनके सिद्धांत को अलग-अलग उपनामों के नाम से भी जाना जाता है, इसके अलग-अलग निक नेम है, कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। इसको गणितीय सिद्धांत भी बोला जाता है, गणितीय सिद्धांत। इसका दूसरा नाम परिकल्पित निगमन सिद्धांत है, परिकल्पित निगमन सिद्धांत। ये अलग-अलग नाम लिख रहा हूं इसके, नोट डाउन कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। आवश्यकता अवकलन, ये इसके तीन नाम हो गए। चौथा नाम और देखते हैं। इसका जो फोर्थ नाम है, इसका नाम है जैविकीय अनुकूलन का सिद्धांत। और सिर्फ यहीं पर बात नहीं रुकती है, उद्देश्य प्रवणता का सिद्धांत। अब देखिए एक ही सिद्धांत के पांच नाम। अब ये जो सिद्धांत है दोस्त, इस सिद्धांत के अंदर क्लार्क हल ने आवश्यकता की पूर्ति पर बल दिया है और कहा है कि सीखना जो होता है वो आवश्यकता की पूर्ति की प्रक्रिया के द्वारा होता है, यानी कि जरूरत ना हो तो आप एक पानी का गिलास भी उठाएंगे नहीं। जब तक आपको जरूरत नहीं होगी, आदमी इतना आलसी होता है कि वो कुछ भी नहीं करेगा।
ये सिद्ध किया क्लार्क हल ने और इसको स्किनर ने सीखने के सिद्धांतों में सबसे सर्वश्रेष्ठ माना। यानी कि जब तक सीखना सिर पर नहीं आ जाता है तो आदमी कोई चीज़ नहीं सीखता। आपने मैथ्स क्यों सीखा? अच्छे नंबर चाहिए। गाड़ी चलाना क्यों सीखा? क्योंकि एक जगह से दूसरी जगह पर जाना था। कोई भी काम आज तक जो आप सीखते आए हो, आप अगर क्लार्क हल के हिसाब से सोचोगे तो आपको कोई आवश्यकता उठी और अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए ही आपने किसी भी चीज को सीखा। और इसे स्किनर ने क्या कहा? सबसे बेस्ट सिद्धांत कहा। अब यह सिद्धांत जो है खुद की मान्यताओं पर आधारित है और हल ने हल ने इसको इस सिद्धांत के अंदर क्या किया कि जो स्वयं जो सत्रह स्वयं सिद्ध मान्यताएं थी, यानी कि खुद के ऊपर प्रयोग की उसने सत्रह स्वयं सिद्ध जो मान्यताएं थी उनको उन्होंने अपने इस प्रयोग में यूज किया। और इन सत्रह जो मान्यताओं के अंदर उन्होंने 133 प्रमेय सिद्ध किए और इससे यह स्पष्टीकरण किया कि आवश्यकता के कारण ही लर्निंग पैदा होती है। और ये जितनी भी मान्यताएं थी, ये ये जो थी ये पावलोव और थॉर्नडाइक के सीखने के सिद्धांतों के ऊपर आधारित थी। ये भी आपको याद रखना है कि ये पावलोव और थॉर्नडाइक के सीखने के सिद्धांतों के ऊपर आधारित थी, जो इसकी सत्रह स्वयं सिद्ध मान्यताएं थी और 133 जो इसने प्रमेय सिद्ध किए थे। हल ने सीखने के सिद्धांत का अर्थ स्पष्ट जो है स्पष्ट करते हुए जब कहा गया अलग अलग मनोवैज्ञानिकों से कि आप हल के सीखने के सिद्धांत का अर्थ स्पष्ट करो, तो एक मनोवैज्ञानिक थे, उनका नाम था स्टोन्स। उन्होंने कहा कि जो पुनर्बलन थ्योरी है उसके अंदर जो सीखने का आधार है, यानी कि बेस ऑफ लर्निंग जो कही है इस थ्योरी में, वो है आपकी नीड, आवश्यकता। आवश्यकता ही आपसे हर काम सिखवाती है। स्टोन्स ने इसको बिल्कुल क्लियरली आपको बताया। यदि किसी पशु और मनुष्य को आवश्यकता उत्पन्न होती है तभी वह सीखता है, और आवश्यकता की पूर्ति के लिए हल ने आवश्यकता की कमी का भी प्रयोग किया है। जब आवश्यकता की कमी होती है तो तब कैसे आदमी जो है रिएक्ट करता है। और जैसा मैंने आपको यहाँ पर बताया, जो स्किनर थे उन्होंने हल के इस सिद्धांत को लर्निंग का सबसे बेस्ट सिद्धांत बताया है। और इस सिद्धांत को चालक न्यूनता का सिद्धांत भी बोला जाता है और न्यूनतम आवश्यकता का सिद्धांत भी बोला जाता है और विधिक सिद्धांत भी इसको बोलते हैं। इस सिद्धांत में अगर क्लार्क जो है हल की बात करें तो इन्होंने क्या किया, दो प्रकार के REINFORCEMENT की बात की। दो प्रकार के REINFORCEMENT. जो पहला REINFORCEMENT था उसका नाम था प्राथमिक REINFORCEMENT, और जो दूसरा था उसका नाम था द्वितीयक। प्राथमिक को प्राइमरी REINFORCEMENT और इसको सेकेंडरी REINFORCEMENT के नाम से कहा गया। जैसे कि अगर हम यहाँ पर आप मेरे मार्कर को फॉलो करें, लेजर पॉइंटर को, तो प्राथमिक अगर हम प्रबलन की बात करें तो जैसे भोजन हुआ, भूख के चालक को प्रबलन जो है मिलता है। जैसे भूख लगी आपको तो आप उसको रोक नहीं सकते, आपको नींद आई है तो आपको सोना ही पड़ेगा। यह आवश्यकता प्राथमिक जो है, प्राथमिक है, जो REINFORCEMENT उसकी है। देखिए, भूख उस समय तक शांत नहीं होती है जब तक कि भोजन नहीं खा लिया जाता है। इसलिए भोजन करने से पहले जो भूख रूपी चालक है, जो स्टिमुलस है, एक बार फिर प्रबलक बन जाता है, जिसे द्वितीयक प्रबलक कहा जाता है। याद रखना कि इसके अंदर दो प्रबलकों की बात की गई है, एक तो प्राथमिक, एक द्वितीयक। प्राथमिक प्रबलक वो होगा जो डायरेक्टली आपको इफेक्ट करेगा, और जो दूसरा होगा वो होगा कि देखो, एक चीज मैं आपको बता देता हूं। मान लीजिए आप लोगों ने कोई चीज जो है शुरू की और आपको उस चीज़ की काफ़ी नीड थी, तो शुरुआत में जब आप चीज़ शुरू करेंगे जो डायरेक्टली आपको किसी चीज़ को सीखने के लिए प्रभावित करेगी वो प्राथमिक होगी, और वो चीज़ें जो सीखते वक्त उसको इफ़ेक्ट करेगी तो वो सेकेंडरी होगी। जैसे कि आपको भूख लगी है, आपको खाना खाना ही पड़ेगा, तो जो भूख थी शुरुआत में वो प्राथमिक थी, लेकिन जब आप खाना खाने लग गए उसका टेस्ट निर्धारित करेगा कि आप उसको कितना खाएंगे, आपको उसकी कितनी नीड है। तो ये प्राथमिक और द्वितीयक में थोड़ा बहुत ही अंतर है, और शिक्षा के अंदर इसका उपयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। देखिए, सीखना तभी सार्थक होता है जब उसके पीछे कोई ना कोई वजह ज़रूर हो, जब कोई ना कोई आवश्यकता की पूर्ति हो, और छात्रों की आवश्यकता को ध्यान में रखकर ही जो करिकुलम है उसका निर्माण किया जाना चाहिए। क्योंकि जो व्यावसायिक शिक्षा है, व्यावसायिक शिक्षा को इंक्लूड किया गया है हमारी नॉर्मल एजुकेशन में, तो ये पुनर्बलन के सिद्धांत के कारण ही किया गया है। और शिक्षा प्रदान करते समय प्राथमिक व द्वितीयक पुनर्बलन दोनों का ध्यान रखना चाहिए। यह सिद्धांत सीखने में प्रेरणा के ऊपर बल देता है। किसके ऊपर बल देता है? मोटिवेशन के ऊपर बल देता है। और उसमें जो प्राथमिक, अगर मैं शिक्षा के अंदर बात करूं प्रबलन की, तो प्राथमिक प्रबलन होता है कि आप बच्चे को ही इतना इंटरनली मोटिवेट करेंगे कि वो खुद चीज़ों को सीखे। लेकिन जब बच्चा खुद इंटरनली मोटिवेटेड न होकर आप उसे मोटिवेट ना कर पाएँ तो आप उसे अतिरिक्त सहायता भी प्रदान करेंगे जो द्वितीयक जो है मोटिवेशन के रूप में काम करेगी। तो याद रखना, REINFORCEMENT मोटिवेशन की कमी में आप बच्चे को देंगे। आप बच्चे को कोई चीज़ सिखा रहे हैं, उसको एक बार समझ में नहीं आई तो आप उसको पहले खुद मोटिवेट करेंगे किसी को जो प्राथमिक प्रबलन के रूप में काम करेगा, और फिर उसकी सहायता कर देंगे दूसरी तीसरी बारी में उसको और मोटिवेट करने के लिए जब उससे खुद चीज़ें नहीं हो रही हैं। तो दोस्तों, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है सिद्धांत था, और इस सिद्धांत के द्वारा व्यक्तिगत शिक्षा के ऊपर बल दिया जाता है, यानी कि हर एक बच्चे को आप व्यक्तिगत रूप से मोटिवेट करेंगे और देखेंगे कि आप उसे प्राथमिक प्रबलन के सारे चीज़ें सिखा सकते हैं या फिर आपको द्वितीयक प्रबलन भी देना पड़ेगा। और शिक्षक को जो कंटेंट या जो लर्निंग को जो है इतना इम्पोर्टेंट बनाना पड़ता है कि बच्चे को उसे दोहराना पड़ेगा, बच्चे की आदत को बेहतर बनाया जा सके, इसके लिए बच्चे को रिपीट करवाई जाती हैं चीज़ें, ताकि बच्चे हर एक चीज़ को अपने आप मोटिवेट होकर सीखें। और इस चीज़ के ऊपर पर इस सिद्धांत को क्लार्क हल ने सिद्ध करने के लिए चूहे के ऊपर प्रयोग किया। अब देखिए, कई जगह पर यह है कि क्लार्क हल ने चूहों वगैरह पर बिल्कुल प्रयोग नहीं किया, लेकिन कई जगह पर चूहों का प्रयोग किया जाता है। वैसे तो मेरे हिसाब से तो नहीं किया था इन्होंने, लेकिन अगर कई जगह पर आ भी जाए और आपको चूज ही करना पड़े तो आप चूहे को चूज करेंगे। तो ये क्लार्क हल की थियरी थी मोटिवेशन की, और मोटिवेट नीड होने के कारण ही आप होते हैं। तो 1915 में प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर में ये सारी चीज़ें इन्होंने डिस्कस की। इसी तरीके से आपकी अलग-अलग चीज़ें मैं करवा रहा हूँ आपके CTET SUPERTET के लिए, तो आप ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। और जैसा मैंने बोला, दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट इंस्टॉल कर चुके हैं ऐप को, आप भी करिए, सब्सक्रिप्शन लीजिए, आपका एग्जाम हंड्रेड परसेंट निकलेगा। टेक केयर दोस्तों।